Hello friends, welcome to my channel Study with Ankita स्वागत हैं आप सभी का मेरे इस YouTube चैनल पर आज मैं आपके लिए एक बहुती special वीडियो लेकी आई हूँ जिसमें कि हम discuss करेंगे जुलाई महिने का क्रंट फियर ये क्रंट फियर आपको हिंदी और इंगलिश दोनों languages में मिलेगा इस वीडियो के दो पार्ट होंगे तो आज है ये फर्स्ट पार्ट इसके बाद सेकेंड पार्ट भी मैं जल्दी अपलोड कर दूँगी आपको हर एक कोशन की डिटेल explanation मिलेगी और ये वीडियो सभी competitive exams के लिए helpful है यहाँ पर करंट फियर के कोशन आते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए तो चलिए शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट कोशन है और सिक्स मंथ के लिए यानि कि छे मंथ के लिए तो इसका सही अंसर होगा डी कि सेंटरल गोर्मेंट ने 30 जून को ये पारित किया था अन्रिदेश कि इंटायर नागालंड को एक डिस्टरब्ड एरिया घोशित कर दिया गए शे महीने ओर की लिए यानि कि अज़ल दिसंबर तक नागलंड क्या रहेगा एक आशांत शेतर गोश्ट रहेगा। नागलंड का कहना है कि सेंटर सरकार का कहना है कि जो नागलंड है वह का उस हावी तो इस सचुर्ब्ड एरिया है और आम्ड फोर्च कि अधिक घाते संसकर्म को प्रापत करने की जोजना बना रहा है यान कि हमारे पास पहली यह इक स्रिके के बंप हैं बट हम उन्हें और आगे इससे अप्रेड करना चाहते हैं तो इसका सही अंसर हमारा होगा क्या है इस हिस में से कौन से आफैसे नेशन ने अपने बट बिड्ट बिड्र यह दूर्व फॉल्विड्व मतलबुन से लेक हमारे इस बास से और इस wil बेड़्िन कुछ यह इस इंहाना शाल लुऑ मैस है से इसे नेशन ने अपने बिड़ मतलब कि उसने क्या किया कि एक बोली लगाई है कि वो अपने देश में इस कप को जोजन करना चाहता है तो इसका सही अंसर होगा हमारा इंडिया यानि की हमारा भारत इंडिया इस राइट आंसर एवन आगे बात करते हैं विच नेशन्स प्राइम मिनिस्टर हैस लॉंच रा मेगा बिलियन 10 एर डिफेंस प्लान जनकी किस राश्टर के परधान मंत्री ने एक मेगा बिलियन 10 वर्षय रक्सा जोजना शुरू की है तो इसका सही एंसर होगा ये की है उस्टेलिया ने और ये उस्टेलिया ने क्यों की है क्योंकि चाइना को काउंटर करने के लिए क्योंकि अस्टेलिया ने शुरू सी अपने जो डिफेंस बजट है उस पे कम खर्च किया था बट अब जैसे यसे लग रहा है कि चाइना काफी अग्रेसिव हो रहा है तो अस्टेलिय भी चार है कि उसका डिफेंस बजट है वो भी बड़े चाइना को काउंटर करने के लिए तो इसका सही अंसर होगा उस्टेलिया उस्टेलिया के जो प्राइम निस्ट रहें स्पोर्ट मोरिसन उन्हों ने लॉंच किया 270 अस्टेलियन डोलर जो कि 10 साल में वो खर्च करेंगे जुलाई एक को ये किया गया था अंडर दा मैसिव डिफेंस प्लान ऑस्टेलिया विल इन्वेस्ट इन लैंड सी एंड एयर बेस लोंग रीच और हैपर सॉनिक स्ट्राइक मसाइल्स यानकि इसमें क्या किया जाएगा 10 साल के अंदर अंदर ये पैसा खर्च किया जाएगा और इसमें जो स्टीलिया है अपने भूमी सुमुंदर और वायू दारित लंबी दूरी हैपर सॉनिक स्ट्राइक मसालों में नवेश करेगा और ये क्यों कर रहा है चाइना को काउंटर करने के लिए आगे बात करते है आगे हमारा अगला कोस्षन पीएम नरेंदर मोदी तक 2009 व्ट साइडे जनरी कि पी खिर्या कि परिंदर अ क्यों कि चाइना की कि योटाए गया क्योंकि हान fighting लेत्थ शुपटी-नाइंब कर दिये थे इंक्लूडिंग टिक टॉक एंड कैम स्कैनर तो इसकी वज़े से क्या किया गया था चाइन जो मुद्धर मोदी जी है उन्हों ने भी अपना अकाउंट था यह उसमें बंद कर दिया गया था और उन्हों अकाउंट कब खोला था जब वो चाइना की दातरा पर गए थे तब उन्हों ने चाइना की लोगों से क्नेक्ट करने के लिए यह अपना अकाउंट उस पर साइट पर खोला था अब उन्हों ने क्या कर दिया इसे बंद कर दिया गया है तो प्राइम निस्टर नेंदर मोदी हैस डिसाड़ेट इस अकाउंट ऑन चाइनिस माइक्रोब्लोगिं वेबसाइट सीना वीबो को अपने खाते को हटाने का फैंसला लिया है जो वे कुछ साल पेले शामिल हुए थे जहें कदम बारत सकवारदारा टिक टॉक और कैम स्कैनर सहीत 59 चाइने से आपको प्रतिबंदित करने के बाद आया है ठीक है आगे बात करते हैं जाने कि एक एसा कौन सा राज्या है जिसने की COVID-19 के कारण अपनी नोकरी खो चुके एक्सपेट्स को रोजगर परदान करने के लिए एक प्रजोजना शुरू करने का निरिन्या लिया है तो किसने यह निरिन्या लिया है तो यह निरिन्या लिया है केरला सरकार ने और यह क्यों लिया गया है ताकि जो लोग अपने जो गोर्मेंट जोप्स खो चुके हैं COVID-19 के वज़ए से जान कि जो बाहरे देशों से हमारे इंडिया में आये थे लोग जो इंडियन के लोग थे उनके लिए जैसा प्रोग्राम शुरू किया गया है केरल सरकवार के दवारा तो इसका सही अंसर होगा केरला गोर्मेंट लॉंच दर ड्रीम केरला प्रजेक्ट और जुलाई 1st 2020 तो टैप इंटो प्रोग्राम शुरू किया गया है ड्रीम केरल प्रजेक्ट ठीक है आगे बात करते हैं विशब बैंक ने निमामी गंगे बैंक कारेक्रम के तहत गंगा नदी के कायक कल्प के लिए कितना श्रंड सविकरत किया है तो इसका सही अंसर होगा 400 million American dollar यनकी USD 400 million dollars यह जो वर्ल्ड बैंक ने अप्रूव किया है गंगा रिवर के लिए ताकि गंगा रिवर को और भैतर बनाया सके गंगा रिवर के जो प्रोग्रम चल रहे है नमामी गंगे प्रोग्राम उसके अंडर यह लोन पारित किया गया है 400 million USD डोलर का तो the board of executive directors of the world bank group has approved a loan worth USD 400 million for the reservation of the गंगा river under the नमामी गंगे प्रोग्राम of the government of India the loan amount is aimed to assist in strengthening the river basin ठीक है ना दान की क्यों किया गया है तो जान की जो हमारी गंगा नदी है उसके बेसिंग को मुझबूत करने के लिए यह शुरू किया गया है 400 million USD के शरंड को मंजूरी दी गई है और जो world bank है उसका headquarter काहां पर Washington DC में है और इसके जो head है वो कौन president है जानी कि वो है David Malpass next बात करते हैं which nation held a referendum to get public opinion on its new constitutional amendment यानि कि किस देश ने अपने नए सब्धानी कि सशोधनों पर जनता की राय प्रापत करने के लिए जन्मत संग रहे किया तो यह किया गया था रश्या के द्वारा और पहले देखिए आप समझे कि referendum क्या होता है referendum मतलब की देखिए आपने पड़ा होगा कि देखिए दो द्रिक्राइक की डेमोकरेसी होती है एक होती है ड्रेक्ट Secretary डेमोकरेसी अब देखिए Direct जन्मत संग्रहा कराएंगी देखे पहले तो हमने उन्हें वोट करके एलक्षिंस में जिताया और उन्हें अपना प्रतिनिदी चुना फिर इसके बाद क्या होगा जब भी उन्हें कोई फैंसला लेना होगा वो क्या करेंगे हमसे फिर से वोट करवाएंगी ताकि आप देखि करना जाते हैं कि वह अपने से शोधन करने चाथे चुंग और यह किया चुछ यह उस परकार से सुन हो शुरत क्या और है ंठी कि वह चाहते हैं कि जो व्लाधिविन पूतिण है जो उनकी मतलब उनके जो कारकों है वह और ने चाहते हैं कि वह अगले बारा साल तक जाने कि उननुक्षविस तक भी कहां मेरा सकें पावर मेरा सकते हैं और यह व्लादीमर्य-पूति ना चीन इंटी-एट से प्राइमिनिस्टर जा फिर कभी कभी तो प्रेजिडेंट बन जाते हैं अभी तो प्रेजिडेंट हैं कभी यह प्रैमिनिस्टर की पोस्ट पर जाते हैं क्योंकि पर जो रश्या कानून था वो कुछ एचा था कि हर प्र सब्सक्राइब प्राइमिनिस्टर रहा सकते हैं तो यह किया गया कि ताकि वह सके और इसे जहुद को पूरू भी कर दिया गया है तो यह अलगी तरह की राजनीती हो रही है रशिया में आगे बात करते हैं तो में समी मिनिस्ट्री यान कि माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइस मिनिस्ट्री हैस लॉंच्ट विच पॉर्टल फॉर मेसमी मनतराले नने पंजी करण के लिए क्मकर अभी को पॉर्टल लॉंच्ट किया गया है दो यह मिनिस्ट्री है उसे लॉंच्ट वटल चैना चाहिए और उन्हें क्या करते हैं ठीक है अगे बात करते हैं तो तो चेशा संचार राष्ट संहरों के दवारा इसका मतलब क्या है चाइना की हिसाब उनके जो देश में तो इसी कंपनी को क्या कर दिया है कर दिया है कि वह नैशनल त्रेट हैं वह कौन सी दो कंपनी है एक तो है उनकी हुआई जो कि यूके में ब्यान है जो कि 5G टकनोलोजी बेच लिए और आपको बात प्रताता हुआ जो जो डॉर्टर है वह यूके में जेल में बंद है यह इंगलेंड वहां की जेल में बंद है उनके भी चार्जिस आंक कि वह क्या करें स्पाइंग कर रहे हैं अपने जो 5G टकनोलोजी बेच के ठीक है ना और यूके चाहता भी ही है कि एक इसा गुर्प बन जाए जिसमें कि जो चाइना है वह फाइव जी टकनोलोजी से उसे बहार किया जा सके और दूसरी जो कंपनी है वह है जैड़ टीए ठीक है ना जो चाइनस कॉम्पनिस्ट पर्टी है उन्हें नहां कह 새 अन्हें जावा है उन्न ना रहे है कि ये स्पाटी का यह ना गी प्रेजिट bomb बना रहे हैं पता रहे है चाइना का द्वार। आपको पता ही होगा कि चाहिना के बीच कितनी ठानी चल रही है। पहले तो ए मेरीका की वजए से काफी इंटरनेशनल टस्वर चल रहे हैं दोनों के बीच में आगे बात कते हैं विच मिनिस्ट्री हास प्रपेर्ड अब लूप्रिंट फॉर अन्यू स्कीम टू एनेबल कैशलेस ट्रीट्मेंट ऑफ मोटर एक्सिडेंट विक्तम्स जैनके किस मंतराले ने मोटर द्रुगतना पीरतों के कैशलेस उपचार को सक्षम करने के लिए एक नहीं जोजना का खाका त्यार किया है तो यह तो आप समझी सकते हैं कोशन पढ़के ही कि कौन सी मिनिस्ट्री त्यार करेगी जखाका तो यह करेगी ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ओबिसली बात है जिसका सही अंसरों का ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री और इसके हैड कौन है नितिन गटकरी साब जी इसके हैड है इंडिया स्टेंड्स अट विच पजीशन इंड वर्ल्ड इन टांस ओ फोरन अक्सचेंज रिजर्व जैनकि जो हमारा विदेशी मुद्राबंधार है उसमें हमारा इंडिया किसमें कौन से स्थान में आता है तो इसका सही अंसर होगा फिफ्थ पांच में इसे बोलते हैं हम फोरक्स रिजर्व जानी कि फोरन अक्षेंज रिजर्व थीक है ना तो हमारा जो इंडिया को फोर्रक्स चेंज रिजर्व हैं वह कहां पर हमारा 500 बिलियंड दोलर तक भी पार कर चुका है और आइमेंफ के और जो हम पीछे किसके हैं तो फॉर्स नंबर पर चाइना दूस और इससे रखने के क्या फाइदे होते हैं तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं नेक्स्ट बात करते हैं इंडिया इस प्लानिंग टू प्रक्योर ट्वंटीवन मिग 929 फाइटर जैट्स फ्रॉम विच नेशन अंडर इट्स लेटेस्ट डिफैंजील यानकि भारत अपने नविनितम रक्ष्या सोधे के तहत किस देश से की मिग लडाकू जाट खृदने की जोजना बना रहा है तो जो मिग 21 आपको पता होगा कौन से देश के हैं यह रशिया के तो हम किसे खृद रहे रशिया से खृद रहे हैं यह मिग 29 खृद रहे हैं ठीक जूनिएट इसमिस बूस्ता कमबार्ट कापिबिलिटी ओफ इंडियन आम्ड फोसीज अंडर देनी डिफेंस दील इसमें क्या हम कुछ ख्रीदेंगे एक तो 21 मिग ख्रीदेंगे और ठीक है ना और साथ में हम ख्रीदेंगे बारा SU-30M का ये एरक्राफ्ट विल भी ब्राउट फ्रम स्टेट रन H.E.L. H.E.L. क्या हमारी जो हिंडूसान एरोटिक लिम्टर है उससे हम जे 12 SU माइक ख्रीदेंगे आगे बात करते हैं which state has launched बलराम scheme to provide credits to 7 lakh landless farmers जनके किस राजिया ने 7 lakh बहुमिन किसानों को श्रंड देने के लिए बलराम जोजना शुरू की है तो जोजना शुरू की गई है उडिसा के द्वारा जोजना शुरू की गई है इस जोजना में क्या होगा जो 7 lakh landless farmer है जनकी जिनके पास बहुमिन क जोजना ख्रेदितान है उन्हें क्या दिया जाएगा उन्हें credit जैगा जनकी उन्हें ज्रंड दिया जाएगा उडिसा के द्वारा है इंडिया सब्सक्राइब है उसमें कितने उक्विटी हिस्यदारी खरीदी है तो यह खरीदी गई है इंटाइल कापिटल के द्वारा जिरो पॉइंट 3 9 परसेंट ठीक है आपको पता ही होगा कि जो रिलैंस जियो है अभी लोगडाउन में सबसे चाहिता अगर ट्रप कि किस ने किया तो वो रिलैंस जियो ने किया है अगर हम आज पढ़ पा रहे हैं मैं आपको इस प्लाटफॉर्म में पढ़ा रही हूं और आ जो कि अभी हाली में फेस्बुक ने भी काफी अच्छे शेर पर दे उसके प्रचेस किये थे काफी मतलब कंपनियों ने रिलाइंस जीओ पे इन्वेस्ट पैसा इन्वेस्ट किया है ठीक है ना आगे बात करते हैं कि रिलाइंस इंडूस्ट्री इंडियो प्लाटफॉर्म अन खंंडी है जो ग्रेंट है इसमें चूब्ल भारत की रहांग है वह कितनी आहिए तो भारत की आई इसमें 34 वर्ट की हमारी ठीक है ठीक है मज्ट आंगोजबश्ट किया जाता है इंडिया वस छंड इंडियों से लाजले बैने इतना किया है उसमें काफी इंडस्री इनस्ट्री है उसमें काफी सर्षेंट बिजनस है ठीए इसलिए हमें 34 पर रखा गया कि आगे बात करते हैं विच अप्स ओलोविंग हैज नौट विंड़न वाइद एंडियान आर्मी जो की भारत सेना के प्रतिबदित नहीं किया गया है तो इंडिया आर्मी जैसे कि हमने जो 59 चाइने से बैन कर दिये गये थे ठीक न तो इसे ही इंडिया आर्मी ने कुछ एप्स बैन किये गये है और यह आप बैन क्यों किये गये है इसका चाइने से कोई एक नेक्शन नहीं है बलकि इसका रीज से कोई भी आप अपने जो अपने फोन पे आपको इतने आप में नहीं रखनी है तो इसका सही एंसर हमारा होगा कि जो इंडियन आर्मी ने अप्लिकेशन कर दिए गया है और जो बैन नहीं किया गया है तो इसका सही एंसर हमारा होगा डीवन ट्वीटर यह इंकि बहुतिया नहीं कि भारते सेना के सूत्रों के इंसार सुकना के रिससाफ को रोकने के लिए दिया अगे बात करते हैं यह मतलब समिट काव होगा फिफीजें इंडिया अब यूरोपन समिट में कितने देश बचे हैं अब 27 पहले 28 अब 27 क्योंकि UK का एक्जिट हो गय इसमें ने भी भाग लिया था वीवर समान जोजना एंकि कि बुनकर समान जोजना के लिए किस राजया ने शुरू की है जिसका सही इंसर होगा करनाठका करनाठका ने जोजना शुरू की गी है ताकि जो उनके बुनकर हैं जानकि जो hand rooms का काम करते हैं उन्हें कुछ मद्द प्रवाइड की जा सके रुपीज 2,000 annually उन्हें क्या किये जाएंगे प्रवाइड किये जाएंगे जो वीवर्स होते हैं ठीक है ना तो देखे कनाड का चीफ मिनिस्टर बीएड दूरुपा लॉंच दवीवर्स सम्मन जोजना उन जुलाई 6 2020 इस कीम में क्या होगा कि गुवर्मेंट क्या करेगी एन्नुल फाइनेशिल हैल्प प्रवाइड करेगी 2000 पे की कितने को करेगी क्या होता है कि उनके खातों में सीधा ये राशी पहुंच जाएगी ठीक है आगे बात करते हैं विच इंडिन क्रिक्टर हैस कम अंडर दा कॉंफ्लिक्ट ऑफ इंट्रस स्कैनर जैनकि कौन सा भारति क्रिकट हितो के ट्रकरावे दारे में आ चुका है तो इसका सही अंसर हो होगा विराट कोली कि तो कटकराव का मतलब कॉंफ्लिक्ट ऑफ इंटरस का मतलब होता है कि एसा परसन जैनके जो कोली है वो क्या कि दो कंपनियों में उनकी इन्वल्मेंट पाई गी है बलकि जो बीसी से की रूज होते हैं वह ऐसा आप एसा नहीं कर सकते आप मतलब एक प कंपनिये एक तो कॉली स्पोर्ट कंपनी और दूसरी कंपनी है कौर में इस को रहे हैं कि वी क्रोना वीरस का हवाई नहीं आएगा बिल्कि जानर के यह सी यह ट्रांसफर नहीं होता है बड कुछ अभी ऑगनेशन ने बताया है कि एरबंड ट्रांसफर भी हो रहा है तो इसलिए प्लीज आप अपने घर में है तो यह बताया के द्वारा जिसका के हेड़कॉर्टर काम पर जनेवा में है जनेवा जाने की स्विजलैंड में और आपको पता हुगा कि युएस ने क्रोना वेर्स पैंडमिक के वाद से जो डबली अच्छों से पूल करने का मतला लिया था डिसीजन लिया था अर्ब उस डिसीजन को फॉर ग्रूबल मॉडी में अफ्र ग्रूप ऑफ साइंटिस अर्जटी टू अपडेट इस गाइडेंस और हाव देविटेविन पीपल्स जैनकी जो कुछ ग्रूप से डॉक्टर से उन्हों ने ये बत बात बताई थी अपनी सटी के उंसार कि क्या जिए रिजीजीज है क्या जो दोनों के लोग बीच में फैल रहा है हवा के तुरू अगे बात करते हैं विच अरब नेशन विल बिकम दा फर्स्ट वन टू लॉंच मार्स प्रॉब और जुलाई 15 यांकि कौन से अरब नेशन है जिसको फर्स्ट वन बन जाएगा जो कि जुलाई 15 को अपना जो मार्स प् अरब अमीराथ यह प्रोग्राम शुरू करेगा और इस जो मार्स मंगर ग्रह पर ब्यजने का प्रोग्राम है इसका नाम क्या है ? कि यहां पर यूए का कंट्रिबुशन कुछ भी नहीं है बलके तो यूए ने तो क्या कि है जपान को पैसे दी है अपना जे मिशन भेजने के लिए और पैसे क्यों दिएगी है ताकि जो यूए के जो यंग लोग है जनकी जो स्टूडेंट्स हैं उनमें इंकरेजमेंट आसक सबसे पहले यूए ने यह मिशन किया है ठीक है ना तो प्रवाइड़ कंप्रहेंसिव इमेच ओफ देड़र डैनमिक्स इन मार्स अटमा अटमोस्फियर और पेव दा वेफॉर संट्रिक बेक्ट्रूस लिजन्ट्री इटालियन म्यूजिक कंपोजर एंड नियों अमरुके में अपना प्रतिस्पादी कॉंपिटिटिव उसकर कब जीता था तो इसका सही अंसर होगा उनने जीता था 2016 में 2016 में बस आपको उनका नाम जाद रखना है अन्यों मौर्किन और यह कौन से देश से इटालिन देश से किसे इंडस्ट्री से बिलोंग करती हैं तो यह करती है मुजी कंपोजर हैं तो ठीक है ना अपना फर्सकर जीता था 2016 में उनकी एक फिलम थी कॉरिंटें टो फिलम दा हेट फुल एट बिकामिंग दा ओल्डेस परसन एवर वह सबसे मतलब उमर्दराज व्यक्ति थे जुन्होंने की यह कॉंपिटिटिव उसकर जीता था आगे ब करोनावारस के लिए वैक्सीन बना सकता है तो इसका सही अंसर होगा को वैक्सीन किसका नाम क्या है को वैक्सीन और इसके तो जो यूमन ट्राइल्स वह भी शुरू हो चुके हैं को वैक्सीन के तो ड्रंग ग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने अपरूमेंट दे दिया है है detect है जो कि भारतस भाईटक काटीड कडिडेट है जिसका नाम रखा गया denkt को अपनी मजूरी दे दी गई है को फवेक्षिन भारत का पहला सव्देशी वैक्सिंच मेंड़ा होगा Mountain क्युक्isième को वैक्सिन के लिए क Earn tap करते हैं आएगे बात करते हैं जाय्टेवमंत्रीं ग्रीघव लांत्यौन को किस महिने तक बढ़ाने की गही है आपको पता होगा जब लग दौन लगा था तो बॉस्त अच्रल के सब्सक्राइब लोगों को नवंबर 2020 तक कर दिया गया है ताकि जो पूर लोग है और जो सब्सक्राइब लेबर से उनके कुछ हो सके आगे बात करते हैं सब्सक्राइब किश्मीरी लीडर साइद अल शाह गिलानी विच प्रिटिकल फ्रंट अलगावदी किश्मीरी नेता साइद अली शाह गिलानी ने किस राजनितिक मोर्चे को छोड़ दिया है उसका सही अंसर कीश्मीरी का इसन के यह जो किश्मीरी की आपर राजनिति करने की जो उसमें है यह एक फेस्ट बनी होएते ती साल तक गिलानी को ब्लेम किया जाता है कि जो किश्मीर में जो मिलिटी से किके ना किश्मीर में जो उगरबाद है जो मिलिटैंसी है जो ब्लडशाट जनकी इतना लोस होता कश्मीर में वो इनके वज़े से ही होता है आगे बाप करते हैं इरान है कि जारी किया है किया है इंनों की कियान है उनकी कि खिलाफ श्रारी कंश आरे किया करिए कि यह की है कि जूँ किया है मुझे इस पर हशी आ रही है बहुत ही जीव सा नरीन है उन्हें पता है इरान को होना तो कुछ भी नहीं है बट फिर भी उन्होंने अपना दिखाने के लिए कि हम बदला लेना चाहते हैं आपसे और यह क्यों किया गया है क्योंकि जब जनवरी में क्या हुआ था जो इरान का टॉप जनरल था जो कासी में सौलीमानी था उसका क्या इराक में जो बगदाद में क्या गया था मडर कर दिया गया था जैनके सैसे कुछ भी आप बोलो ठीक ना वह कर दिया गया था इसके बाद से इरान इरान का चाहता था कि जो यूएस प्रेजिएंट डोनल्ड ट्रांप हैं उन्होंने ये ओडर दि पांडे को जाइन उन्होंने वह था था टिक यूएल तो इसका सही अंसर हो गाइपि पूल नहीं नहीं श्तोरी के यूए एक च्योड प्राइज है तो जीता गया ग्रेट इंडियन टीन ओड़ ने है जो हमारी इंडियन ओतर है तो जीता गया है कृतिका पांडे के द्वारा आगे बात करते हैं चाइनिस चैंपियन लिंडिन है अनूंस रिटार्मेंट फ्रॉंग विच आफ दीस स्पोर्ट्स रिसेंटली जो चैंपियन लिंडिन उन्होंने जो अपनी अनूंस्मेंट रिटार्मेंट है वो किस स्पोर्ट से हाली में अपनी सेवन दित्ती की घोशना की है तो इसका सही एंसर हमारा होगा बैड्मिंटन से यनकि उन्होंने अपनी जो घोशना की है तो किसके यह कि है बैड्मिंटन के काफी अच्छे प्लेयर माने जाते थे यह क्योंकि यह क्य कर देना है और अगर इनकी नैशनल्टी पूची जाएं तुझे कौन थे चाइनिस थे ठीक्या आगे बात करते हैं एनपी सी आई जनकी नैशनल पेमेंट कॉपरेशन ऑफ इंडिया अपना स्मार्ट डाटा सेंटर इन विच सिटी ओफ दा इंडिया ने भारत के किस शहर में अपना स्मार्ट डाटा सेंटर स्थापित करने का निरिन्या लिया है तो जे निरिन्या लिया गया है किसके द्वारा लिया गया है तो इसका सही अंसर होगा काम पर जिन लिया गया है बनाए जाएगा हैदराबाद यानकी तेलांगना में यह बनाया जाएगा स्मार्ट डाटा सेंटर ठीक है तेलांगना की यह है नेम दा वीडियो कानफरेंसिंग आप लॉंच्ट बाइधा रिलाइंस इंडस्ट्री एनेबल ग्रूप मिटिंग तो गूरूप मिटिंग सो सक् जिसमें कि आप वीडियो कानफरेंसिंग करते हो तो एसे कुछ रिलाइंस में अपना यह आप लॉंच किया गया है गूरूप मिटिंग के लिए जियो मीट आपको पता होगा क्रोणा वायर्स पैंडमी की समया क्या से जो सारी जो कानफरेंसिंग की तरू हो रही थी तो यह जोने जून को टक कर देने के लिए जो कि जून किया कि यूएस टी बेस्ट कमपनी है बड़ जो इसकी इन्वेस्टर से वह चाइना के है तो यह पते ने चाहिए पर जून थी उसमें क्या थे कुछ स्कुर्टी इशू से तो भारत सरकार ने इस पर अपना आदेश भी जार जियो मीट दो मार्स और बिटर मिशन अफ इस रोग एस एप्चर अफ जून की जिसे मों भी बोलते हैं तिक ना आपने फिलम लेखे होगे मंगल मिशन ठीक है ना उसमें आप देख सकते हैं जो मार्स मिशन केसे भी जा गया था तो जो मंगल जो मार्स मिशन है जैंकि जो म सबसे बड़ा मून है उसका नाम बताइए तो आपको अंसर देना होगा फोबस मिशन फोबस मून है ठीक है तो जो मार्स मिशन था जिसे कि मंगल जान मिशन भी बोलते हैं और इस रोहाइस काप्चर दा मीच ओप देख्रोजिस और बिगेस्ट मून अफ मार्स नेम्ड फो बाइद मार्स कलर क्यामरा पॉर्बड मॉम वस अबाउट 7200 किलोमेटर फों मार्स और 4200 किलोमेटर फोबस विच नेशन है लॉंच्ट अ न्यू स्पाई सैटलाइट यान कि कौन सी राश्टर है जिसने के एक नया जासुस उपगरह लॉंच किया है यान कि अब क्या इसराइल के दवारा श्याना आज कर जो वर्ल्ड पॉलिटिकस सब्सक्राइब काफी इंटरस्टिंग चल रही है आप पढ़के देखें वर्ल्ल पौलिटिकस काफ़ी टंत्रीक होगा यह पढ़ने को इसराइल के सबनेंस स्ब्सक्राइब कि से उलाइक को सट्रेल लॉंच मानते हैं हम तेल अवीव मानते हैं वह क्या है इसको तेल अवीव मानते हैं आगे बात करते हैं कि स्टेट है सिस्टेट कंवर मेला मेर को ना इनकर के वजह सेंगे कर दिया गया है तो यह चाँचे है के निला था इसलिए जो मेला था वह स्तागित कर दिया गया है तो उत्रपन पुलिस ने एक नोटिस किया गया है कि जो कर्ण Karma मेला उससमेंड कर धिया गया है और पुलिस तो इसकी जो 40 वेपसाइट सी वह बैन कर दी गही है किसके द्वारा बैन की गही है तो यह बैन की गही है हमारी इंडिया के द्वारा अब आपको थोटा सा ब्रीफ में बता देते हूं कि जिस फॉर जस्टिस गुरूप है क्या आपको पता होगा कि एक टाइम एसा है था जब पंजाब है इन दोनों ए recognizes कर दियाए जैसे की जैसे मारा पाकिसन मुस्लिम राज्य की रूप में इसी जो पागी पंजाब है उस इसमें लिजग राज प्टेल त्व कर दिया जाए तब कुछ पर इपे. प्रदान मंत्री थी उन्होंने क्या किया था भी उसमें गॉल्डन टेंपल में आर्मी भेज़ दी गई थी और ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया था जिसमें कि भिंडर वारत उसे मार गिरा गया था और इस जो इंसिडेंट हुआ था इसमें जो गॉल्डन टेंपल को कe लोग थे उनके जो मतलब उनकी सैंटिमेंट था उन्हें काफी थेश कोंचि थे इस जिए आजसे क्या हुआ था इंडरा गांदी के खिलाफ इंडरा गांदी को शूट कर दिया था इसके बाद क्या हुआ उब पंजाब में इससी को परती दंगे काफी बढ़के और काफी लोगों को मतलब उसमें लोग लोग मारे गए और यह हमारी इंडिया का बहुत ही काला हितिहास है इसके बाद से जो थी जो मांग थी जो पंजाब को मतलब अलग देश बनाने की वो कम होती चली गई बट जो हमारे कुछ देशे से हैं जैसके कैनेडा है वो यूएस से यूके उसमें क्य करता है ताकि इंडिया को हम अलग कर सकें तो उन्हें अभी मांग आई थी कि जो कैनेडा है वां पर क्या किया गया एक रिफ्रेंडम कराया जाएगा जैनके उनका मतलब क्या है उनका जो सीख्ख के लिए नहीं बलकि जो पंजाब में रहते हैं कि जो पंजाबी है वो कराना था आपको फिजिकली कराना था फिर कोवी नैंटिन के वज़ए से क्या हुआ अब इसको जो ऑनलेन करवाया गया था वेबसाइट के जरीए ठीक है ना और यह वेबसाइट कर रही थी यह सबसे बड़ा जीप सा कारण था इसका फिर इसके बाद क्या हुआ कि जो कने की काफी मतलब इस बात का स्वागत किया था तो जो इंडिया ने हमारे जो इनकी वेबसाइट सी चारीज वेबसाइट सी शिक्स फॉर जस्टिस नाम की यह बंद कर दी थी इस वज़ए से ग्लो कर दी गई थी ठीक है ना तो आशा करते हूं आपको यह समझा आगा चोटा स की मांग करी थी तकि इसकी जो डिमांड है जो सेपरेट खालिस्तान बनाने की मांग है उससे उसको बनाने के लिए तो होम निस्ति ने इस वैपसाइट को क्या कर दिया है ब्लो कर दिया गया है आगे बात करते हैं विच स्टेट वान विद एल्पीजी कनेक्शन्स इन ओल सबकर विद्य को बनाने वाला राज्य कोंग गया है कि इसका सही इंतर होगा हिमाच्च्रपरदेश यहां पर थे संदर सब के घरों में left चुका है पर सब में आ चुक है इसका बता दूंट एक बता कर प्ता दूंट आगे बात करते हैं विच स्टेट्स काबिनेट हैस अप्रूवड ड्राफ्ट और डिन स्टिकिंग 75 परसेंट रिजर्वेशन फॉर लोकल यूथ इंप्राइवट और्गनाजेशन किस राज्य के मंत्री मंदल ने नीजी संगठनों के सथानिया जुवाउं के लिए 75 जो लोकल जूथ हैं वही इसमें नौकरियां रिजर्वेशन उनके लिए यह होगा तो यह किसने किया गया है तो यह किया गया हर्याना के द्वारा तो हर्याना के अबिटेंट ने शिच्छ जुलाइक को एक प्रकोज़र मुंजूर किया है इसमें कि 75 परसेंट जोप्स दी जाएंगी जे नौकरियां तो इंडिया है साइंड एन एग्रिमेंट वोर्थ यूएस्टी सैवंटी फाइफ मिलियन अमेरिकन डॉलर विद विच इंटरनेशनल और्गनेशेशन फॉर एमसमी रिस्पोंस एमर्जंसी रिस्पोंस प्रोग्राम जनकि इंडिया ने भारत न साथ करों सब्सक्राइं के समयां उनके लिए निवर्पाई की जा सके इंडियन गॉफ्षय मलगूं और विच्ट कर वेस्टी प्रवाह क स्मर्थन करना है जो कोवी नाटिशिव से प्रतिकुल रूप से प्रभावित हुए हैं आगे बात करते हैं दहिंग पटकाई वार्लाफ संचरी विल सून गेट नैशनल पार्क स्टेट सेटेस इस लोकेटेट इस लिए यह यह चैटीए नाशनल पार्क बन जाएगी तो कौन सी स्टेट में है इसका शही अंसर होगा यह है असाम में थेका ना असाम के जो सीयमें व जुलाई छे में अनौन्स किया गया है कि जो गोर्मेंट है कि साइड किया कि जो देहिंग पटकाई वार्लाफ सेंचरी है वो क्या कर देजाएगी अपग्रेट कर देजाएगी एक नैशनल पार्क के जरिए जो देहिंग वार्लाफ सेंचरी है उसे क्या कर देजाएगा अपग्रेट कर देजाएगा नैशनल पार्क में विच अमंग दा फॉर्विंग स्टेट गोवर्मेंट्स आज जो पॉटल फॉर रिकूट्मेंट ऑफ स्कील्ड सैमी स्कील्ड और अंस्कील्ड वर्कर इनके कैसे कौन से स्टेट ने एक भरती के लिए रोजगार पॉटल शुरू किया गया है ताकि जो कूशल है अर्द स्टेट के वासी है उन्हें क्या करेगा जो कुशल और अर्द कुशल है उन लोगों के लिए करमचारियों के भरती के लिए मदद करेगा आगे बात करते हैं इंजीती स्रीनवास इसका नाम है इंजीती स्रीनवास जो कि उन्हें कि किस कंपनी का चेर्मैन क्या बनाया गया है तो इसका सही अंतुरूगा इसका इसके अपोईटमेंट किया गया है बाइदी अपोईटमेंट केमेटी ऑफ दा कैबिनेट इसका इन्हें चेर्मैन बनाया गया है इंटरनेशनल फाइनेशल सर्वी सेन्टर अथोरिटी आगे बात करते हैं मैनमार एंड श्रीलंका हैव अलमिनेट्ट विच डिजीज लंका है जिनका टार्गेटँ ऋğल्टेशन का गया था उपनाटन कर लिया है तो वहस्ति इस पेली अपना खत्म कर लिया है तो मच्टन के मह मेंड़ियृसर एसिया रीजन तु एलमेलेट बॉस मीजल्स और रुबेला एड़ ऑफ दर टूज़ंट टार्गेट आगे बात करते हैं तो इंट्रनेशनल क्रिकेट मैच पोस्ट कोवी-19 लोगडाउन वस प्लेट बिट्विन विच टू नेशन अंतरश्ट्र क्रिकेट मैच के बाद का जो कोवी-19 लोगडाउन था कि दो राश्ट्रों के बीच में खेला गया था तो जैंगलान एंड वेस्ट इंडीज के बीच में इंगलान एंड वेस्ट इंडीज एवान इस राइट एंसर इंडिया वाज रैंक्ट एट प्जिशन ओंडी ग्लोबल रियल एस्टेट तो आपको यह में रख राद्य कोशन तो आगे बात करते हैं गुजरात है जग स्टेंड़ दा टाइम फ्रेम ऑफ गुजरास सोलर पावर पॉलिशी तो तुट विच मंथ जैंकि जो गुजरात ने अपनी जो गुजरास सोलर पावर पॉलिशी थी 2015 कि उसे कांथ कर दिया है तो यह स्टेंड कर दिया गया है कतिसी दिसंबर तक 31 दिसंबर गुजरात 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 सोलर पावर पॉलिशी 2015 तिल दिसंबर 31 2020 तक विच नेशन है प्लान तो फाइफ टू एट न्यूकलर रेक्टर पर येर बिट्विन 2020-2025 जैनकि कैसे राष्टर ने 2020 के बी है चाइना के द्वारा चाइना चाइना ने प्लान किया है कि वह सिक्स टू एट न्यूकलर पावर रेक्टर हर साल बनाएंगे 2020-2025 के लिए ताकि जो उनकी टोटल कपैस्टी है जो कुल शमता सत्तर गीगावाट है उसे बढ़ाया जा सकते जो के 43.5 प्रतिशता है उमीद की जाती है कि 235 तक लबग 200 गीगावाट में उप्रेशन जा निर्माधिन पुल शमता में राष्टर को लाया जाएगा वैतरन एक्टर और कॉमेडियन जगदीप पास्ट वे उन जुलाई एट ही एसे डा पॉपलर रोल आफ सूर्मा भॉपाली इंविच फिलम यानकि जो आगे बात करते हैं विच स्टेट गौर्मेंट एज लॉंच दा लैंड यूस इंटैलिजेंस सिस्टम किस राध्य सरकार ने भूप यो खूफिया परनाली शुरू की है जैनकि जो सरकारी जमीन होती है जो लोग कबजा करके बैठ जाते हैं ग्यार कानुन तरीके से उनका सिस्टम से उनका मुनिटर किया जाएगा ताकि यह से कोई भी जमीन को हेट ना सकी तो यह किसने किसके द्वारा किया शुरू किया गया है उडिसा के द्वारा नवीन पतनायक इनके क्या है गवनर है और गनेशी लान वहां के गवर्णनर कापिटल भुवनेश्वर तो जमीनों सरकारी जमीनों में जो भी बदलाव होते हैं उनकी जो निगरानी के लिए भुवनेश्वर लैंड यूस इंटैलिजेंस सिस्टम को लॉंच किया गया है आगे बात कते हैं विच इंडिया न्यूस चैनल इस नोट बिन टेकन ऑफ एर बाई नेपाल से केवल टीव इसलिए से बंद नहीं किया गया गया नेपाल में तो इसका नाम क्या है दूर्दश्चन विचे क्यों कि बंद किया गया थी आपको पता ही होगा कि जो नेपाल है वह अभी चीन की इंदिया के काफी मतलब इंडिया के विरुद्ध ब्यान दे रहा है तो इससे क्या था कि जो नेपाल के प्रेजिडेंट है अभी प्राइमिस्ट्रा के पी शर्मा ओली तो जो हमारी इंडियन मीडिया थी वह क्या कर दे थी जो चाइनिस की जो अबैस्डर है वह एक और थी तो वह उनके साथ कुछ फिएर वगारा चल रहा है कुछ एसी अजीब सी बात है जनकी ज इसलिए इनको बैन कर दिया गया इस मीडिया को तो सिर्फ दूदर्शन है अभी वह वहां पर नेपाल में चलेगा क्योंकि जो नेपाल के शुरू कहां से हो थी इंडिया नेपाल के बीच कंटरवसी जो हमारा इंडिया का रीजन है जिसे हम लिख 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 बोलते हैं व मैं पंतलब बना दिया और इसमरी में इंडिया के शेतर थे उसी अपने मैप में दिखा दिया गया और अभी this आई थी मैंने पढ़ी टाजनेशन बीज़ेगा बेजा और इंटरेशन कम मृइछ को यह मुद्ध को लिखे मुद्ध्रन को बेनेशन सके है यह किसके इंफ्लेंस में कर रहा है चाइना के इंफ्लेंस में कर रहा है ठीक है आगे बात करते हैं विच एरोस्पेस कंपनी डिलीवर दा फाइनल फाइफ ऑफ ट्वन्टी टू अपाची एक होडिकॉप्टर्स टू आइफ रिसेंट्ली कौन सी कंपनी है जिसने की हमारे तो यह जाए इंडियन एर फोस को बाइस अपाची ही है धिये गये हैं जो दिया के दौरा गभाइंग कंपनी यह किना गांज यह तो यह की जो आरो सब्सेंड़र्स इंड़स्ट्री भाइंदर्स्ट्री है उसने फाइंटल फाइफ जो फाइफ थे हमारे जोटेंड़ मे स्टेंड ओफ के कारण ही हमें काफी हमने अमर्जेंसी में गवाए हैं तो फ्लीटीज नौ पार्ट अप्ट अप्ट एसेट्स टिप्लाइड की एर बेस अलंगा दा लाइन अफ एक्ट्रों कंट्रोल के कंट्रोल पर इनको तिनाथ किया जाएगा इनके राजनाथ सिंग्ग जो मारे डिफेंस मिनिस्टर है उन्होंने कितने पुल नतर जो बॉर्डर एरिया पे लाइन अफ कंट्रोल पर बॉर्डर एरिया पे कितने ब्रीजिस को मतलब उनका उद्धुखाटन किया है तो इसका सही एंसर होगा छे ब्रीजिस का इसा मिनिस्टर है रक्षा मंत्री है तो रक्षा मंत्री राजना सिंग ने नई दिली में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से जम्मू और कश्मीर में अंतराश्ट्रे सीमा और नियंतर रेखा यांकि जो लोसी है कि करीब सीमा शेत्रों में छे रनेदिक पुलों का बनाए हैं तो पुल के जो सख्चा था फोर्टी थ्री क्रोड रुपीज और दवित्य पूल और पलवन ब्रिज घोड़ी वाला ब्रिज और पहाड़ी वाला ब्रिज और फिर किमारे बियारों के द्वारा बनाए गए हैं विच्ट सेट लॉंच्ट प्योर फॉर शूर केंपन केंपन तो इंशूर देप्रिटी ऑफ दा मिल्क डारी प्रड़क्ट्स यांकि इसी किस राज्या ने दूद डारी उत्पादों के शुदता के लिए शुचित करने के लिए केंपन शूरू किया गया है जिसका नाम है प् आपको इसी वीडियो में बता देते हूं कि जो राज्यस्थान का भी क्या मतलब मस्दा चर रहा है तो हुआ क्या था जो सचिन पालेट थे जो कि जिनोंने की डिप्टी चीफ निश्था थे राज्यस्थान के उन्होंने कि ठारा मंतिर साथ अपने बगावत कर दी थी और इस जो इस देए उन्हों के घर में नहीं आई तो फिर जो स्पीकर थे रादिष्थान के उसमें उनुने क्या कर दिया एक ओर जारी कर दिया लाते हैं उनको स्पेंड करने के लिए जारी कर दिया गया तो यह मामना स्प्रीम कोट ने तक पहुंचा तो फिए अशो के लोत ने फिए की की थी वह क्या है कि जो मानने के लिए बाद्या नहीं है इसके बाद फिर क्या हुआ कि जो भी विदान सब्सक्राइब को से कुरोना वैरस की वज़े से तो जो गवर्नर है है, वहाँ के कालराज मिश्रा जो ए शोग करोधा जिए वो मिश्राज मिहिश्रा जी से मिलें ताकि जो विधान सबाकर बला सकें और आपको बात बैस जो जो उन सब्स Cップ को बुलाने का जो सदोर होता है वो किसको पास होता है गवरनर के कर दिया गया कि वह वह सब्सक्राइब लाना कुछ आते थे ज़ल्दी से जल्दी थे कौकर जो कांग्रस है अभी उसके पास इतनी सीटें थी अगर जो सचीन पालेट वोगर बगावत भी करते हैं वह कांग्रस के वोट नहीं भी देते हैं तब भी जो स्रकार है उनकी वह बन सरकार के बनाने की पॉजीशन में होती इसलिए जो इस कांग्रिस की सरकार थी वह इतनी जादा जल्दी कर रही थी एक तरफ तो सचीन पालेट थे वह चले अपने जो मंत्री को होटल में लेके और साइफतर होटल में और एक तरफ जो एशोग लहुत थे वह भी चलेगी अप अगला कोशन है प्राइम मिनिस्टर नेंदर मोदी इन अर्गेटर दा एशेस लाजेस सोर प्लांट इन विच इंडियन स्टेट प्रदानमंत्री नेंदर मोदी ने किस भारतिया राज्य में एशिया के सबसे बड़े सोर सेंतर का उद्ध खाटन किया तो यह किया गया है र रेवा में तो प्राइम मिनिस्टर नेंदर मोदी ने इन अर्गेट किया है सेवन फिफ्टी मेगावाट का रेवा अल्ट्रा मेगा सोलर पावर प्लांट प्रजक्ट मध्या परदेश यह किया गया था वीडियो कॉन्फरेंसी के जरिए दस जुलाइक को अल्ट्रा मेंगा लोबल पॉपोलेशन फानन्ट के बारे में जागउकता पैदा करनी के दवारा नेटी 93 में बनाना शुरू किया गया था था जो हमारी वर्ल्ड की पॉपुलेशन थी वो कहां तक पॉपुलेशन पॉपुलेशन पहुंच चुकी थी और इस बार को ठीम रखा गए वर्ल्ड पॉपुलेशन डे का यह काफी इंपॉटेंट है पेपर में इससे कोशिन बन सकता है इस वोमें और जाए न तो यह आप मान के चली पेपर में पूछा जाता है जिसका थीम रखेगा प्लीज वोमें और जानकी जनसें के दीवस महलों लड़कियों के सवास्थे और अधिकारों की रक्षा करना German has been to be held in jiun 2021 विच कंट्री विओं तुन्नामेंट कर दिया गया है जो किंुन नहीं होगा और इसे कों सा देश ने करेगा करेगा श्री लंका श्री लंका के द्वारा जी होस्ट किया जाएगा और दोन ही क्लीजह जाल रखेगा जोन तो जाएक्षा प्रिकेट का जो की कि क्रिकेट कर दिया है इसी क्रिकेट कांसे करें के वजह से अब श्रीलंका इसको करें बाइस में आगे बात करते हैं एजिप्ट की जो वर्ल्ड चैंपियन थी प्लियर रियानिम एलिवीली थी तो जो जिप्त की प्लेयर थी उन्होंने किस स्पोर्ट से अपना सन्यास गोशित कर दिया गया है तो जो जिप्त की बलों करती है उन्होंने अपना रिटार्मेंट गोशित को ठीवाइं साल के है और फिस्त वोमें ती अरग वोमन बनी ती जो किसी भी फॉट नंबर वान में किसी भी स्पोर्ट में वड्न नमबर वन में आई थी पॉस्पेश्ट ने इनकी है कि टी में सब्सक्राइब करने के लिए तो सब्सक्राइब करने का लिए तो इसका सही अंसरों का टू थाउजन एटीन तो बनाएगी थी वह तू नाइन शिक्स सेवन यह आपकड़ा पेपर में जाद रखिए पूछ सकते हैं आप से कितने टाइगर से हमारे इंडिया में तो वह ते टू नाइन शिक्स सेवन और सबसे जादा हमारे इस में पाई जाते हैं मद्द्यापर्देश में एंपी में टिक अभी पाने कि निकला इंट्रथा यह लिए प्रीन दलाय यू लामा एन इलस्टेट्र बाय hometown इंकी जीवनी परम पावन चौध में दले लामा एक सचित्तर जीवनी कि लेखक कॉन हैं द्वारा लिखी गई है तुझे लिखी गई है तेंजीन गीशे तितनांग के द्वारा यह बागगवाफिय लिखी गई है तो जो नदाओं का पुलिस्टेशन है उसे रैंक किया गया है सबसे बेस्ट पुलिस्टेशन इस लोकेटेड है जो नदाओं पुलिस्टेशन है तो यह था हमारा आज का आखरी कोशन आशा करते हूं आपको जी वीडियो अच्छा अच्छी लगी होगी अगर प्लीस इसे अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को ज़्यादा सज्यादा लाइक करें अगर आपको इसकी प्रेफ चाहिए तो आप जूआइन में टैलीग्राम चैनल स्टडी विद अंकिता और आपको मैं इसका स जल्द अप्लोड कर दूंगी तो ठीक है थांक्यू